नमस्कार, भारत होम्योपैथी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप एक kidney patient हैं तो आप शाम के समय कौन से स्नैक्स खा सकते हैं। ये स्नैक्स आपके ना तो creatinine लेवल को बढ़ाएंगे और ना ही आपके शरीर में यूरिया लेवल बढ़ेगा और साथ ही आपका जो potassium है वो भी मेंटेन रहेगा। अब स्नैक्स kidney patients के लिए ज़रूरी इसलिए भी हो जाते हैं क्योंकि kidney patients की डाइट काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड होती है, उन्हें कुछ ही सब्जियाँ खाने को मिलती हैं, उनको फ्रूट्स में भी काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती है क्योंकि अगर वो ज़्यादा खट्टे फल खा लेते हैं तो उनके शरीर में metabolic acidosis की सिचुएशन बन सकती है, या फिर वो ज़्यादा हाई potassium वाले फ्रूट्स खा लेते हैं तो उनके शरीर में potassium लेवल बढ़ जाते हैं। वहीं अगर kidney patients खट्टे फल खा लेते हैं तो उनके शरीर में metabolic acidosis की सिचुएशन बन जाती है, और वहीं जब वो ज़्यादा potassium वाले फ्रूट्स खा लेते हैं तो उनके शरीर में potassium लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है। और अगर वो ज़्यादा मीठे फल खा लेते हैं तो उनके शरीर में डायबिटीज़ के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में उनकी डाइट में उन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कुछ ऐसे स्नैक्स को चुनना जो उनके शरीर में ना तो यूरिया बढ़ाए, ना creatinine लेवल बढ़ाए और ना ही उनके शरीर में मिनरल्स के लेवल को इम्बैलेंस करे, जैसे कि potassium है, मैग्नीशियम है। तो इन स्नैक्स में सबसे पहला स्नैक्स आता है puffed rice यानी मुरमुरे। kidney patients मुरमुरे खा सकते हैं, लेकिन उन्हें एक बात का ध्यान रखना है कि वो मुरमुरे में ज़्यादा नमक का इस्तेमाल ना करें, या यूँ कहें नमक को जितना हो सके अवॉइड ही करें। अगर नमक की जगह आप सेंधा नमक का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, लेकिन उसका भी आपको लिमिटेड अमाउंट में ही इस्तेमाल करना है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप एक कढ़ाई लें, उसमें मुरमुरे डालें और उन्हें हल्का हल्का पकाएं, यानी आप हल्की आंच पर उन्हें पकाकर खा सकते हैं, उन्हें रोस्ट कर सकते हैं। अब इसमें आप हल्के से तेल या घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अमाउंट में आपको इसका नहीं करना इस्तेमाल। और आपको इसकी क्वांटिटी का भी ख्याल रखना है कि ऐसा नहीं है कि अगर आप मुरमुरे खा सकते हैं तो आप एक बहुत बड़ा बाउल ले लें और मुरमुरे खाएं, नहीं, आप एक छोटी कटोरी लें और उसके अकॉर्डिंग ही आप मुरमुरे खाएं। आप इवनिंग में ये मुरमुरे खा सकते हैं। सेकंड स्नैक जो kidney patient खा सकते हैं वो है puffed wheat यानी भुने हुए गेहूं। अब आप सोच रहे होंगे ये मार्केट में मिलेंगे या नहीं, ये आपको ईजिली मार्केट में मिल जाएंगे। आप किसी भी राशन की दुकान पर जाएंगे जहाँ पर ये डाइटरी फूड्स मिलते हैं, आपको ईजिली मिल जाएंगे। ये भी आपके लिए हेल्दी है, ना तो ये आपका creatinine बढ़ाएंगे और ना ही यूरिया बढ़ाएंगे, और आपके शरीर में एनर्जी की जो कमी रहती है वो भी अच्छे से इससे मिल पाएगी, क्योंकि kidney patients खाने से ज़्यादा बोर हो जाते हैं। तो ऐसे में अगर वो इन स्नैक्स को अपनी डाइट में ऐड ऑन करते हैं तो उनकी जो कमजोरी है वो भी धीरे धीरे कम होगी। तीसरा जो स्नैक्स है जो kidney patient अपनी डाइट में ऐड ऑन कर सकते हैं वो है Makhane. Makhane ड्राई फ्रूट्स में भी आते हैं। वैसे ड्राई फ्रूट्स kidney patients को अवॉइड करने के लिए कहा जाता है, लेकिन मखाना एक ऐसा dry fruit है जो बहुत ही ज़्यादा एनर्जी भी प्रोवाइड करता है और बहुत ही हेल्दी रहता है, और वहीं ये आपके शरीर में किसी भी तरह के waste material को बढ़ाता नहीं है, यानी कि ये आपके शरीर में ना creatinine बढ़ाता ना यूरिया बढ़ाता और potassium लेवल को भी आपके शरीर में मेंटेन रखता है। तो आप Makhane खा सकते हैं। आप Makhane के लिए क्या करें, आप एल्युमिनियम की कढ़ाई या लोहे की कढ़ाई ले सकते हैं और आप उन्हें फ्राई करके ईजिली खा सकते हैं। इसमें भी आपको यही ध्यान रखना है, ना तो आप नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करें और ना ही ज़्यादा घी और तेल का इस्तेमाल करें। चौथा स्नैक्स जो kidney patients खा सकते हैं वो है चीवड़ा यानी बिटन राइस। अब आपको ये ईजिली मार्केट में मिल जाएगा और ये ईजिली डाइजेस्टेबल फूड होता है। जब आप इसे पकाएंगे तो आपको हमेशा उन्हीं बातों का ध्यान रखना है जो मैंने अभी आपको बताया। आप लोहे की कढ़ाई ले सकते हैं, आयरन की कढ़ाई। अगर आपके शरीर में अनीमिया की सिचुएशन बन रही है, आपको हीमोग्लोबिन की कमी है, तो ऐसे में आयरन की कढ़ाई का आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी हीमोग्लोबिन की कमी, आपके शरीर में ब्लड की कमी, तो ये सारी कमियां धीरे-धीरे दूर भी होंगी। साथ ही आपको इससे एनर्जी भी मिलेगी। अगर आप लंबे समय तक भूखे भी रहते हैं तो ऐसे में आपके लिए ज़रूरी है आप बीच में कुछ स्नैक्स खाएं, तो आप बिटन राइस यानी चिवड़ा खा सकते हैं। आप पोहा बनाकर खा सकते हैं। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि आप पोहा जब बनाते हैं तो आप उसमें ना तो नींबू डालें, ना ही ज़्यादा मसाले डालें और ना ही ज़्यादा तेल का इस्तेमाल करें। आप हल्का सा पोहा बनाकर इसको खा सकते हैं। पांचवी स्नैक जो kidney patient खा सकते हैं वो है भुना हुआ चना। अब आप भुने हुए चने तो खा सकते हैं, लेकिन आपको इसमें एक बात का खास ध्यान रखना है कि आप चने के छिलके निकाल कर खाएं, क्योंकि चने के छिलके में बहुत ज़्यादा potassium की अमाउंट होती है और बहुत ज़्यादा मिनरल्स होते हैं जो आपके शरीर में मिनरल्स के अमाउंट को इम्बैलेंस कर देंगे और आपको इससे कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अब आपको इसकी क्वांटिटी का भी ध्यान रखना है कि कई बार पेशेंट्स क्या करते हैं, चने खा सकते हैं तो वो सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा अमाउंट में खा लें, ऐसा नहीं कर सकते आप। आप दिन में हाफ बाउल चने खा सकते हैं, मतलब एक छोटी कटोरी भी, वो भी आधी और बिना छिलके वाले चने ही आप खा सकते हैं भुने हुए। तो आपको कुछ बातों का खास ध्यान रखना होगा जब भी आप इन स्नैक्स को खाते हैं। मैं वीडियो की शुरुआत में और वीडियो के बीच में भी इन बातों को बता चुका हूं, फिर भी मैं एक बार और रिपीट करना चाहूँगा कि आप नमक का ध्यान रखेंगे कि आप ज़्यादा अमाउंट में नमक का इंटेक ना करें, क्योंकि नमक आपके शरीर में हाई ब्लड प्रेशर की सिचुएशन को बरकरार रखता है। तो ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप नमक का इंटेक कम करें ताकि आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम ना हो। सेकंड, जब भी आप इन्हें पकाएंगे तो आप कोशिश करें आप एल्युमिनियम की कढ़ाई या फिर लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल करें, इससे आपको काफ़ी बेनिफिट्स मिलेंगे। साथ ही आप एयर फ्रायर का भी यूज़ कर सकते हैं, ये भी आपके लिए अच्छा रहेगा। और एक चीज़ का और ख़ास ध्यान रखना है कि आप मार्केट से खरीद कर इनको ना खाएं, आप घर पर बनाकर इन्हें खाएं, क्योंकि जब आप मार्केट से इन्हें खरीदेंगे तो आप देखेंगे उसमें बहुत ही ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, उसमें सोडियम की भी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, potassium की भी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, और ये जब पैक होते हैं तो इनके अंदर गैस भरी जाती है जो आपके लिए अच्छी नहीं है।
तो ऐसे में आप कोशिश करें आप इन्हें घर पर बनाकर ही खाएं और अपनी फैमिली के साथ आप खाएं और आप इंजॉय करें इनको खाना। एक चीज़ का और ध्यान रखिए, जो मैंने अभी आपको चने की बात बताई थी, आप उसको गुड़ के साथ ना खाएं। कई पेशेंट्स गुड़ के साथ खा लेते हैं, तो गुड़ के साथ खाना आपके लिए सही नहीं होगा क्योंकि गुड़ में पोटेशियम की अमाउंट बहुत ज़्यादा होती है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि आप किस तरीके से इन स्नैक्स को खा सकते हैं और ये कैसे आपके लिए बेनिफिशियल है। तो मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको नई वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे। Thank you for watching.